हेलो दोस्तों, welcome to 2 Minute Psychology. हम बात करेंगे कॉम्प्लिकेटेड से psychology के टॉपिक्स की एकदम ही सरल भाषा में। तो चलिए इस जर्नी पे चलते हैं। आज का टॉपिक है attitude. हम सबने इस शब्द के बारे में सुना है, बट ये होता क्या है? Attitude को हम कह सकते हैं किसी भी चीज़ को देखने, परखने या समझने का नज़रिया। इस चीज़ को बेहतर जानते हैं through a very good example. आज हम बात करेंगे तीन फ्रेंड्स की, कबीर, प्रीति और शिवा। कबीर और प्रीति के बीच में पॉजिटिव रिलेशन है, बट प्रीति और शिवा के बीच में कुछ अनबन चल रही है। बट इवन देन कबीर और शिवा के बीच में पॉजिटिव रिलेशन है। इसको हम कहेंगे अ स्टेट ऑफ इम्बैलेंस। आइए इसको बेहतर जानते हैं थ्रू psychology. यहाँ पर जो थ्योरी एप्लीकेबल है उसको कहते हैं हैदर्स बैलेंस थ्योरी। इसको पी ओ एक्स मॉडल भी कहा जाता है। इस थ्योरी के तीन कंपोनेंट्स हैं। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट परसीवर, जो कि है हमारे केस में कबीर। सेकेंडली अदर पर्सन, जो कि है Shiva. And lastly object of perception, जो कि है हमारे केस में प्रीति। इस थ्योरी के अकॉर्डिंग किसी भी सोशल गैदरिंग में दो सब टॉपिक्स हो सकते हैं। यूनिट रिलेशन, जो कि बताता है कि ग्रुप में कितनी सिमिलैरिटी है, और अफेक्टिव रिलेशन, जो कि बताता है ग्रुप में कितनी लाइकिंग या डिसलाइकिंग है। इन दोनों सब फैक्टर्स के अकॉर्डिंगली ग्रुप में बैलेंस या डिसबैलेंस हो सकता है, और हमारे केस में अनफॉर्चुनेटली डिसबैलेंस है। हम सबके साथ ऐसी सिचुएशन आती है, इसका लेकिन सॉल्यूशन क्या है? Ultimately in such a situation you can run but you can't hide. इसका मतलब है कि अल्टीमेटली आपको सिचुएशन फेस करनी ही होगी, और बेस्ट तरीका है इसको फेस करने का थ्रू डिस्कशन। आइडियली इन तीनों दोस्तों को साथ में बैठ के बात करना चाहिए ताकि प्रीति और शिवा के बीच में जो भी मनमुटाव है वो सॉल्व हो सके। अगर ऐसा नहीं होता है तो कबीर के पास बस दो ही ऑप्शन रह जाएंगे। Firstly, he can maintain positive relation with Preeti but let situation go negative with Shiva, thus leading to balance. या फिर he will have to make negative relation with Preeti, maintaining his friendship with Shiva, again restoring balance. अगर ये लोग डिस्कस करके आपस में एक दूसरे की कंफ्यूजन सॉल्व नहीं करते तो अल्टीमेटली अनफॉर्चुनेटली कबीर को चूज़ करना ही पड़ेगा। ये हमने बात करी, अ, psychology की in a social gathering, but ऐसा attitude चेंज करते कैसे हैं ये हम जानेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। So stay tuned, do like, subscribe and comment here, and let's walk together on this beautiful journey called life. Thanks all.